सांख्य एवं योग दर्शन पुस्तक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य एवं माता भगवती देवी द्वारा रचित। ऑडियो दस। अब मन को स्थिर करने के अन्य उपायों का वर्णन किया जा रहा है। पैंतीस। विषयवती व प्रवृत्ति रूपना मनसा स्थिति निबंधनी। सूत्रार्थ, विषयवती विषय वाली प्रवृत्ति प्रवृत्ति उत्पन्ना उत्पन्न होकर के वह वा अथवा भी स्थिति निबंधनी, स्थिति का निबंधन करने वाली हो जाती है। व्याख्या इस सूत्र में वर्णन है कि उपयुक्त उपायों के अतिरिक्त एक उपाय यह भी है कि विषय वाली प्रवृत्ति उत्पन्न होकर मन की स्थिति को बांधने में समर्थ होती है। भावार्थ यह है कि इंद्रियों के विभिन्न विषय शब्द, स्पर्श, रूप, गंध, रस है। ये भी पंचभूतों के पंच तन्मात्राएँ भी हैं। इन विषयों से उत्पन्न साधना वृत्ति मन की स्थिति का निरोध करती है। यथा नासाग्रम के संयम से, अर्थात ध्यान, धारणा, समाधि आदि के द्वारा चित्त को एकाग्र करने से साधक को जिस दिव्य गंध का साक्षात्कार होता है, वह गंध प्रवृत्ति कहलाती है। जीवाग्र के संयम से साधक को जिस दिव्य रस का साक्षात्कार होता है, वह रस प्रवृत्ति कहलाती है। तालों में दिव्य रूप का साक्षात्कार होने से उसे पूर्व रूप प्रवृत्ति कहते हैं। जिह्वा के मध्य भाग में चित्त को एकाग्र करने से दिव्य स्पर्श का साक्षात्कार होने को स्पर्श प्रवृत्ति तथा जिह्वा के मूल में संयम करने को शब्द प्रवृत्ति कहते हैं। इस प्रकार ये विभिन्न प्रवृत्तियाँ उत्पन्न होकर चित्त की स्थिति को बांधती हैं। अतः साधक को संपूर्ण श्रद्धा और विश्वास पूर्वक किसी समर्थ गुरु के मार्गदर्शन में इन प्रवृत्तियों में से किसी एक से अभ्यास आरंभ करना चाहिए। योग दर्शन के प्रख्यात भास्कर्य महर्षि पतंजलि ने विषयवत्व का अतिदेश करते हुए रूप प्रवृत्ति को विषयवती कहने से ही चंद्र, सूर्य, ग्रह, मणि और दीपक आदि किरणों के संयम से उत्पन्न होने वाली प्रवृत्ति साक्षात्कार को भी विषयवती प्रवृत्ति कहा है। इसके अतिरिक्त मन को स्थिर करने की एक और प्रवृत्ति बताते हैं। छत्तीस। विशोका व ज्योतिष्मती सूत्रार्थ वा अथवा इसके अतिरिक्त विशोका शोक रहित ज्योतिष्मती ज्योतिष्मती प्रकाश वाली वृत्ति मन को स्थिर करने वाली होती है।
व्याख्या, जैसे विषयवती प्रवृत्ति मन को स्थिर कर देती है, उसी प्रकार विशोका शोक रहित नामक प्रवृत्ति भी मन को स्थिर कर देती है। विषयवती प्रवृत्ति के नासाग्र, जिह्वा, जिह्वा मध्य आदि पाँच स्थान माने गए हैं। वहाँ मन को एकाग्र करने से मन स्थिर हो जाता है। इसी प्रकार विशोका वृत्ति में हृदय कमल, हृदय पद्म में मन को स्थिर करके चित्त की एकाग्रता सध जाती है। प्रारंभ में रजोगुण और तमोगुण से उद्भूत जो शोक, मोह आदि विकार है, उनका निराकरण करने के लिए और अज्ञान अंधकार दूर करने के लिए ज्ञान रूपी दीपक जला लेने से सतोगुण प्रधान निर्मल वृत्ति का आविर्भाव होता है। उससे मन स्थिरता को प्राप्त कर लेता है। इसके अभ्यास के लिए इस स्थिति को समझ लेना आवश्यक है। हृदय स्थान में कमल सदृश एक सूक्ष्म ग्रंथि है, उसे हृदय पद्म कहते हैं। यह आठ पंखुड़ियों वाला अष्टदल कमल है, जिसका मुख नीचे और जड़ें ऊपर की ओर हैं तथा पंखुड़ियाँ बंद है। जब प्राणायाम का अभ्यास लंबे समय तक किया जाता है, तब इस अधोमुखी हृदय कमल का मुख ऊर्ध्वमुखी हो जाता है। जिस प्रकार कली खिलकर फूल के रूप में विकसित विकास हो प्राप्त करती है, वही स्थिति इस हृदय मध्य हृदय पद्म की हो जाती है। इस हृदय पद्म के मध्य भाग में ओमकार स्थित है। ओमकार की तीन वर्ण आ, उ और म है। इनमें अ सूर्य रूप, ओम चंद्र रूप और म अग्निमंडल स्वरूप है। इसके ऊपर चंद्रमा अर्धमात्रा अनुस्वार ब्रह्मानंद स्वरूप अवस्थित है। कमल कलियों में ऊर्ध्वमुखी सुषुम्ना नाड़ी है, जो मूर्धा तक विकसित है और मूर्धा के बाहर भी यह नाड़ी सूर्य आदि लोकों से संबद्ध है। इस नाड़ी ब्राह्मणी में चित्त का निवास माना गया है। ध्यान, प्राणायाम आदि माध्यमों से जब हृदय का साक्षात्कार एवं विकास होता है, तब उसमें रहने वाला चित्त सूर्य, चंद्र, मणि आदि ज्योतियों के रूप में दृष्टिगोचर होता है। इसी साक्षात्कार को ज्योतिष्मती कहते हैं। इस ज्योतिष्मती प्रवृत्ति के उदित होने पर रजोगुण और तमोगुण से उत्पन्न शोक आदि निवृत्ति हो जाते हैं। इसलिए यह विशोका वृत्ति कहलाती है। अब मन की स्थिरता के अन्य उपायों का वर्णन किया जा रहा है। सैंतीस। विरात राग विषम वा चित्तम। सूत्रार्थ वा अथवा वीत राग विषम वीतराग पुरुषों का विषय करने वाला चित्तम चित्त भी स्थिर हो जाता है। व्याख्या, जिन राग द्वेष निविष्ट हो चुके हैं, ऐसे योगियों के ध्येय बनाकर अपना भाव वैसा ही बना करके अभ्यास करने वाला चित्त भी स्थिरता प्राप्त कर लेता है। भावार्थ यह है कि सुखदेव जैसे वीतराग संतों के लक्ष्य आदर्श मानकर अपनी मन स्थिति भी उन्हीं की तरह बना लेने में उन्हीं की तरह अनुभूतियाँ लेने लगती है। इस अभ्यास में मात्र इतना कहना पर्याप्त नहीं कि इस योगी का चित्त कितना निर्मल है, वरन यह सोचना कि निर्मल चित्त होकर इन्हें सांसारिक पदार्थ कैसे लगते होंगे। इस अनुभव की भावना अपने अंदर भी करने से अपना चित्त भी उस योगी के चित्त की स्थिति में ही पहुँच जाता है। ऐसी साधना करने से भी चित्त निर्मल और स्थिर हो जाता है। अब चित्त स्थिर होने के अन्य उपायों का भी वर्णन किया जा रहा है। अड़तीस। स्वप्नि निद्रा ज्ञान लंबनम वा। सूत्रार्थ वा अथवा स्वप्निद्रा नावलंबनम। जो चित्त स्वप्न एवं निद्रा के ज्ञान का अवलंबन करने वाला, आश्रय लेने वाला है, वह भी स्थिर हो सकता है। व्याख्या, कई बार ऐसा होता है कि स्वप्न में जो अलौकिक पदार्थ देखे जाते हैं, उनसे भी चित्त को बहुत आनंद होता है। कई बार ऐसा जागृत अवस्था में भी नहीं हो पाता। जैसे किसी इष्ट देव, गुरुदेव के दर्शन होना, स्वप्न में ही राजा, योगी अथवा महापुरुष बन जाना या कोई अद्भुत सफलता पाना आदि स्वप्नों से अत्यंत प्रसन्नता होती है। ऐसे सपनों की याद करने अर्थात वैसा ही भाव बाद में मन में करने से भी मन स्थिर हो जाता है। यह साधना उन्हीं साधकों के लिए शक्य है जिन्होंने जागृत स्थिति की अपेक्षा कभी स्वप्न के असाधारण आनंद का दर्शन किया हो। स्वप्न का आश्रय लेने का एक अर्थ यह भी है कि संसार को स्वप्न प्रवत क्षण भंगुर देखने तथा इसकी नश्वरता के भाव को दृढ़ करने से लौकिक वासनाओं एवं तृष्णाओं की व्यर्थता समझ में आती है, जिससे मन चित्त स्थिर हो जाता है। निद्रा के आश्रय का एक अर्थ यह भी हो सकता है कि प्रगाढ़ निद्रा में स्वप्न की स्थिति नहीं रहती, उसमें सुख दुख से रहित स्थिति में चित्त की वृत्तियों के अभाव का ज्ञान होता है, किसी अन्य पदार्थ की प्रतीति नहीं होती।
ऐसा उस ज्ञान अनुभव को अंतःकरण में स्थित करने से चित्त स्थिर हो जाता है। इस स्वप्न और निद्रा के आश्रय का एक अर्थ यह भी हो सकता है कि स्वप्न और सुषुप्ता अवस्था में जागृत विषय का ज्ञान एवं इंद्रियों का चांचल्य नष्टप्राय हो जाता है। इसी प्रकार ज्ञान का आश्रय लेने से बाह्य वृत्तियाँ विनिष्ट हो जाती हैं और चित्त स्थिर हो जाता है। अब मन को स्थिर करने का उपाय अभिरुचि के अनुसार ध्यान करने को बताते हैं। यथा भिमत ध्यान सुतार्थ वा अथवा यथाभिमत ध्यानांत, जिसका जैसा अभिमत हो उसके ध्यान से भी मन स्थिर हो जाता है। व्याख्या, इस सूत्र में संकेत है कि चौंतीसवें सूत्र से यहाँ तक निरंतर वा शब्द द्वारा चित्त को स्थिर करने के वैकल्पिक उपाय बताए गए हैं। उनमें से जिसको जो उपाय अनुकूल लगे उसका अभ्यास करके चित्त को स्थिर करे, किंतु यदि उन उपायों में से कोई उपाय अनुकूल ना हो तो साधक अपनी इच्छा से चयनित अथवा अपने निर्धारित इष्ट देव के स्वरूप का ध्यान करने का अभ्यास करे, इससे भी मन स्थिर हो सकता है। सार रूप में यह कहा जा सकता है कि चित्त की को स्थिर करने के लिए मन को किसी स्थूल मूर्ति में एकाग्र करना चाहिए, जो साधक को बहुत प्रिय हो। वह मूर्ति किसी देवता, गुरु, माता, पिता किसी की भी हो सकती है। स्थूल पदार्थ, मूर्ति, चित्र आदि में मन एकाग्र हो जाता है और निरंतर अभ्यास से वह सतत स्थिर बना रहता है। अब चित्त स्थिर होने पर क्या स्थिति व स्वरूप तथा क्या फल होता है, इसका वर्णन किया जाएगा। चालीस। परमाणु परम महत्वा तो अस्य वशीकारः। सूत्रार्थ परमाणु परम महत्वा वान्तः परमाणु से परम महत्व पर्यंत अस्य स्थिर चित्त का वशीकारः वशीकरण करना सरल होता है। व्याख्या, पूर्व में वर्णित उपायों से मन इतना स्थिर और एकाग्र हो जाता है कि वह नियंत्रित हो जाता है। तदुपरांत ऐसी स्थिति हो जाती है कि लघु से लघु परमाणु से लेकर अंतरिक्ष पर्यंत किसी भी तत्व में मन को लगाने की इच्छा करे तो वह चंचलता छोड़कर सहज ही लग जाता है। वस्तुतः एकाग्रता द्वारा चित्त का वश में हो जाना महत्वपूर्ण सफलता है। वशीकार, वशीकरण से जब योगी चित्त पूर्ण रूपेण स्थिरता को प्राप्त कर लेता है, तब पुनः पुनः अभ्यास करने की आवश्यकता नहीं रहती। व्यवहारिक तथ्य, उपयुक्त साधना हेतु साधक को चाहिए कि वह किसी अनुभवशील परमार्थ परायण पथ प्रदर्शक से इस क्रिया विधि का प्रशिक्षण प्राप्त करे। अभ्यास हेतु किसी एकांत स्थान का चयन कर वहाँ प्रातः सायंकाल न्यूनतम एक से दो घंटे बैठकर ध्यान करें। पद्मासन दोनों जंघाओं का दोनों पैरों से दबाकर मैं अथवा सिद्धासन, वज्रासन, स्वस्तिकासन में बैठकर पीठ, रीढ़ की हड्डी, गर्दन और सिर को सीधा करके बैठकर खेचरी मुद्रा करें। अभ्यक्ष और मादक पदार्थों का सेवन ना करें। साथ ही तेल, मिर्च, खटाई, गरिष्ठ और कफ वर्धक पदार्थों का सेवन भी ना करें। इसी प्रकार आलस्य रोग उत्पन्न करने वाले पदार्थों का सेवन भी ना करें। कुसंग का परित्याग करें तथा क्रोध, शोक, भय और मैथुन से यथासंभव बचने का प्रयास करें। शरीर को शुद्ध और आंतों को मल रहित करने के लिए नेति, धौती क्रियाएँ करें। शारीरिक ब्रह्मचर्य के साथ ही मानसिक ब्रह्मचर्य का भी पालन करें। इस साधना में जो अनुभव हो, उसे किसी अन्य से अनावश्यक प्रकट ना करें। इस प्रकार उपयुक्त सभी बातों का ध्यान रखने से साधना में शीघ्र सफलता मिलती है। उपयुक्त सभी उपायों से चित्त पर अधिकार हो जाता है और चित्त निर्मल होकर समाधि की क्षमता प्राप्त हो जाती है। तदुपरांत संप्रज्ञात और निर्बीज समाधि की स्थिति क्रमशः कैसे प्राप्त होती है, इसका वर्णन आगे किया जा रहा है। इकतालीस। छिन्नवर्तेर बीजातस्यैव मणे गृहीत ग्रहणाग्राहेषु तटस्थ दजनतास्मापत्तिः। सूत्रार्थ छिन्न वृत्ते जिसकी सभी बाह्य वृत्तियाँ छिन्नता को प्राप्त हो चुकी हैं, ऐसे मणेः इव अभिजातस्य स्फटिक मणि सदृश निर्मल चित्त का गृहीत ग्रहण ग्राह्येषु ग्रहीता आत्मा पुरुष ग्रहण अंतःकरण और इंद्रिया ग्राह्य पंचभूत एवं इनके विषय में तटस्थ दजनता स्थित होना और तदाकार हो जाना ही संप्रज्ञात समाधि कहलाती है। व्याख्या, निरंतर पूर्व वर्णित अभ्यास करते करते जब मन की रजोगुनी और तमोगुनी वृत्तियाँ छिन्न हो जाती है, तब साधक में मात्र सतोगुण ही शेष रह जाता है, जिसका चित्त स्फटिक मणि अथवा शीशे की तरह स्वच्छ हो जाता है। स्वच्छ स्फटिक मणि के समक्ष जिस रंग का पदार्थ रखा हो, वह मणि भी उसी तरह की भासित होने लगती है। इसी तरह एकाग्र और स्थिर चित्त होकर जब सतोगुणी वृत्तियों के संपर्क में आता है, तब वह भी सत्वगुण से ओतप्रोत भाषित होता है।
मन, इंद्रिय, आत्मा और बाह्य विषय भी सत्व की स्थिति हो जाने से सत्व प्रधान होते हैं। सत्व गुण में तदाकार और तन्मय हो जाने से जो निर्विकार स्थिति प्राप्त होती है, उसे समाप्ति स्थिति या संप्रज्ञात समाधि कहा जाता है। अब समापत्ति के चार भेद बताते हैं।